हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब भी ठीक ही होंगे। आज जो मैं रेमेडी शेयर करने वाली हूँ कि आप लोगों ने वैसे टाइटल में गैस कर लिया होगा कि हम अपने बालों को मिनटों में काला कैसे कर सकते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, यहाँ मैंने जो है कांच के कटोरी ले लिए, हमें जो इंग्रेडिएंट ऐड करने होंगे, बट उससे पहले आपको क्या करना होगा, देखिए मैंने यहाँ जो एक कटोरी में स्टील की कटोरी, कैसी भी आप एक कटोरी ले लीजिएगा, इसमें मैंने थोड़ा सा ये गुनगुना पानी लिया है और इसके अंदर जो है मैं शिकाकाई रीठा को इसमें ऐड कर दूँगी। ये देखिए, ये जब तक ये अच्छे से घुल जाता है, अच्छे से ये जो पानी में मिक्स हो जाएगा, ये अपना कलर थोड़ा सा छोड़ देगा। बट याद रखिएगा, ठंडे पानी में बिल्कुल मत डालिएगा, थोड़े से गुनगुने पानी में, क्योंकि हमें बॉयल नहीं करना है इसको। हमें इसको जो है 10 से 12 मिनट के लिए इसमें ही रहने देंगे। उसके बाद आपको दिखाऊंगी काफ़ी ज़्यादा ये ब्लैकिश सा ब्राउनिश सा कलर हो जाएगा, जो हमें इस इंग्रेडिएंट में ऐड करना होगा। तो बिल्कुल हमें, क्योंकि पानी को जो है सिंपल पानी को नहीं डालना है, हमें इसके ही पानी को डालना होगा, जिससे कि हमारे बाल जो नेचुरल काले हो जाए और मिनटों में हम जो है डाई को भूल के जो हम नेचुरल तरीके से अपने सफ़ेद बालों को काला कर सकते हैं। तो चलिए, तब तक ये यहाँ पर जो है थोड़ा सा ये कलर आ जाएगा, तो इसको मैं यहाँ रख देती हूँ। तो मैं इसको जो ऐड करती हूँ, यहाँ पर जो सारे इंग्रेडिएंट मैं ऐड करती हूँ। देखिए, यहाँ पर सबसे पहले लेने वाली हूँ नीम लीफ पाउडर। तो नीम लीफ पाउडर जो है काफ़ी सारे ब्रांड का आता है, आप देखते होंगे। तो मेरे पास जो यहाँ पर है हर्बटॉनिक का है, काफ़ी अच्छा है। तो इसमें जो हमें ये चीज़ें जो है हमें बिल्कुल भी रोस्ट नहीं करनी होगी। इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। वैसे आप लोग जो अमेज़ॉन में, स्नैपडील स्नैपडील में, फ्लिपकार्ट में, कहीं पर भी आप सर्च सर्च करेंगे, परचेज़ कर सकते हैं वहाँ जाके। तो नीम लीफ पाउडर क्या होता है, इसके अंदर जो होती है काफ़ी सारी ऐसी इंग्रेडिएंट्स होती है जो हमारे बालों को नेचुरल तरीके से काला करता है। तो यहाँ मैं जो आधा चम्मच के बराबर लूँगी, ज़्यादा हमें नहीं लेना है क्योंकि हमें सिर्फ सफ़ेद बालों पर करना होगा। देखिए, ये मैंने ले लिया है। और अब इसके बाद जो लेने वाली हूँ मैं एलोवेरा लीफ पाउडर। काफ़ी सारी वीडियोस में मैंने सर्च वो जो आप लोगों के साथ शेयर किया है। अभी जो हाल फिलहाल में जो एक से दो दिन पहले ही मैंने इस वीडियो में आप लोगों को दिखाया था एलोवेरा का जो है, अगर आपके पास जेल नहीं है, अगर आपके पास घरों पे, काफ़ी लोगों के घरों पे ऐसा होता है कि एलोवेरा नहीं प्लांट लग पाता है, नहीं लगा पाते हैं क्योंकि उसमें पानी काफ़ी सारा चाहिए होता है। तो देखिए यहाँ मेरे पास एलोवेरा का लीफ पाउडर है, तो वो आपको इसके अंदर डालना होगा। यहाँ पर जो है ये ऐसा लगता है जैसे कि रोस्ट किया हुआ है, तो हमें ये भी जो है उसी क्वान्टिटी के सेम बराबर में लेना होगा। ये मैंने इसके अंदर ले लिया है। याद रखिएगा इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में काफ़ी जगह दे चुकी हूँ, वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हैं और इसमें भी देने की कोशिश करूँगी तो आप वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा है, विटामिन ई मिलेगा आपके स्कैल्प में जाके, जड़ों से हंड्रेड परसेंट बालों को काला करेगा। तो मैंने ये जो है इसके अंदर इसके अंदर आधा चम्मच जो है ऐड कर लिया है। अब आप देख सकते हैं कितना अच्छा ये कलर है इसका। तो चलिए थर्ड इंग्रेडिएंट मैं ऐड करने वाली हूँ आप, आप लोगों के साथ लेमन पील पाउडर, वो भी हर्ब टॉनिक का है, काफ़ी अच्छा है, देख सकते हैं। क्योंकि मैं सारी चीज़ें आप लोगों के साथ इसलिए शेयर कर रही हूँ, काफ़ी लोग कहते हैं कि आप जो डालते हैं वो उसको ज़रूर शेयर कीजिएगा, उसका लिंक भी दिखाइएगा। तो देखिए मैंने इसके अंदर जो है लेमन पील पाउडर डाला है, विटामिन सी से बहुत ज़्यादा भरपूर होता है हमारे स्किन के लिए, हमारे जो बालों की स्किन होती है उनके लिए काफ़ी अच्छा जो है फ़ायदेमंद होता है। ये सारी चीज़ें मैंने इसके अंदर ऐड कर दी है। ये भी हमें सिर्फ आधा चम्मच लेना। अब तीनों को जो इंग्रेडिएंट को ऐड करना होगा हमें। और इसके अंदर जो है ऐड करने के बाद तब आप देखेंगे इसके अंदर जो पानी ऐड करना है वो हमें उसी का ऐड करना होगा और वो हल्का हल्का जो है गुनगुना हो चुका होगा, हल्का हल्का ब्लैकिश कलर आ जाता है। तो मैं देखिए उसका जो है कलर दिखा देती हूँ आपको।
ये देख सकते हैं कितना ज़्यादा ये ब्लैक हो चुका है। काफ़ी ज़्यादा इसको जो अच्छे से घोल लेंगे आप तब देखेंगे आपका ये जो काला कलर है काफ़ी अच्छा, क्योंकि कुछ इंग्रेडिएंट जो है मैं पहले से भी भिगा के रखती हूँ और आप जो है उस टाइम पे इंस्टेंट भी बना के जो इसको घोल सकते हैं। अब मैं इसको जो है थोड़ा सा अलग कर दूँगी। काफ़ी अच्छा कलर आ जाता है, आपको बॉयल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस तरीके से ये मैंने रखा है, तो ये देख सकते हैं आप ऐसे कलर का ये हो चुका है। तो इसको मैं ज़्यादा देर भी रख सकती हूँ, पूरी रात काली कढ़ाई में भी इसको रख सकती थी, बट इसको मैं अभी इस टाइम नहीं रख रही हूँ। तो अब हमें क्या करना है, अब इसको ही ऐड करना होगा। अगर आपके पास पाउडर है तो वो भी ऐड कर सकते हैं, बट ये ज़्यादा जल्दी असर करेगा। हम इसके पानी को जो है इसके अंदर ऐड करेंगे। ये देख सकते हैं कितना अच्छा ये कलर आ चुका है। बस इस तरीके से अब हमें इसको धीरे धीरे करके इसमें ऐड करना होगा। हमें सिंपल वाटर नहीं लेना, तभी हमारे बाल जो है लाल हो जाते हैं, ऑरेंज हो जाते हैं। अगर हम इसके पानी को ऐड करेंगे आंवला शिकाकाई के, शिकाकाई रीठा के, आंवला नहीं ऐड करना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि हमने इसके अंदर जो है लेमन पील पाउडर डाल दिया है, एलोवेरा का लीफ पाउडर डाल दिया है, तो इसके लिए हमें आंवला को हम स्किप कर सकते हैं। ये देखिए काफ़ी अच्छा ये जो पेस्ट बन जाएगा हमारा। और आप इसको जो इंस्टेंट अपने बालों में जो है काला कर सकते हैं, दो मिनटों में आप अपने बालों को जो जड़ से काला कर सकते हैं और आपके बालों में बिल्कुल भी ड्राइनेस नहीं आएगी ना। आप लोगों के बालों में ऐसा होगा कि आपकी जो है डस्ट पॉल्यूशन की वजह से जो बाल डैमेज हो चुके हैं वो भी आपके रिपेयर हो जाएंगे। तो ये देख सकते हैं कितने अच्छे से ये मैंने रेमेडी बना के रख दी है। याद रखिएगा थोड़े से इस पानी को थोड़ा ज़्यादा बनाइएगा और हो सके तो सिंपल वाटर बिल्कुल भी ऐड मत कीजिएगा। ये अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ मैं। आपको लगता है कि इसके अंदर और ज़्यादा डालना है तो आप डाल सकते हो, क्योंकि पाउडर इसमें जो बहुत ज़्यादा ड्राइनेस होती है। थोड़ा सा आप इसके अंदर जो है थोड़ा सा नारियल तेल भी ऐड कर सकते हैं, उससे भी आपके बाल जो बहुत ज़्यादा सिल्की एंड स्मूथ भी हो जाएंगे। अब ये पेस्ट हमारा बन के तैयार हो चुका है। बस आपको इस तरीके से ही करना था। ये देखिए ये पेस्ट हमारा बन के तैयार हो। आप अब इसको जो है किसी भी ब्रश की सहायता से इसको जो है अपने बालों को काला कर सकते हैं। बनाने का तरीका बहुत इजी है, बहुत इसकी जो विधि मैंने आप लोगों के साथ शेयर की बहुत इजी है और आराम से आपको जो परचेज़ करेंगे लिंक पे, इसका जो है लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ से आप परचेज़ कर सकते हैं। काफ़ी अच्छे जो है इसके प्रोडक्ट्स है और काफ़ी अच्छे। अगर आपके पास अपने पास अपने जो प्रोडक्ट्स है आप उसको लीजिएगा, बिल्कुल भी जो है रोस्ट मत कीजिएगा। अब आप देख सकते हैं कितना अच्छा ये कलर आ चुका है। अभी थोड़ा सा मेरा ये वाटर जो है इसका बचा हुआ है, मैं हमने सारा नहीं डालना। तो अगर लगता है कि आपको जो पाँच से दस मिनट तक ये आपका जो बहुत ज़्यादा ड्राई होने लग जाता है तब आप इसके अंदर जो ऐड कर सकते हैं। ये देखिए मैं थोड़ा सा पास से दिखा देती हूँ कितना अच्छा ये कलर आ चुका है। इस तरीके से आपका ये कलर आ जाएगा और आप अपने बालों को नेचुरल तरीके से लंबे समय तक काला कर सकते हैं। और उम्मीद भी करती हूँ आप लोगों को आज की वीडियो अच्छी भी लगी होगी, हेल्पफुल लगी होगी, क्योंकि काफ़ी सारे प्रीवियस वीडियो में मैंने जो है लगा के दिखाया, वॉश करके हेयर वॉश का डेमो भी आप लोगों के साथ शेयर किया है और हो सकता है आप लोगों को काफ़ी लोगों को जो हेल्प भी मिली होगी। पर याद रखिएगा इसको दो से तीन बार यूज़ ज़रूर कीजिएगा, तभी आप लोगों को बेटर रिजल्ट मिलेगा। और धोने का तरीका बहुत ईजी, आप जो है जिस दिन अगर आप लगाते हैं तो उस दिन आप शैम्पू भी कर सकते हैं, बट उसके बाद आप हो सके तो एक रात के लिए अपने बालों में ऑयलिंग ज़रूर कीजिएगा, जिससे कि अगर आपके बालों में हल्की सी अगर ड्राइनेस आती है तो वो भी आपकी ठीक हो जाएगी। ये देख सकते हैं रेमेडी हमारी बन के तैयार हो गई है, काफ़ी अच्छी ठीक आ चुकी है ये रेमेडी। चलिए फ्रेंड इस वीडियो को मैं एंड करना चाहूँगी। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी, अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ क्या कीजिएगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब।